जैहिंद फ्रेंड्स करेंट अफेर्स में इंटरनेशनल रिलेसंस की सिरीज हम लोगों की चल रही थी और उसी सिरीज में मैं यह आशा करता हूँ कि आप लोग अच्छे से समझ रहे होंगे और इंटरेस्ट ले करके चीजों को रटने की बजाए समझने पर ध्यान दीजिएगा मुद्दे वही रहते हैं केवल और केवल रेफरेंस बदल जाता है इंटरेस्ट परमानन रहता है जहां भी इंटरेस्ट है वहां पर इसुज रहेंगे। ठीक और इसी अगड़ी में हम लोग वेस्ट तरफ थे वेस्ट इसिया का हमने एक पार्ट देख लिया था और आज हम देखते हैं कि वल और कि इस्रायल पर बात करते हैं तो आज का मुद्दा और वेस्ट इसिया हमेशा करेंट अफेर्स में रहे गाई रहेगा क्योंकि कोई भी नहीं चायता है कि उस मुद्दे का समधान हो ठीक जब तक दो पच्छापस में जो लड़ रहें अगर वो यह ना समझें यहां इसका समधान निकालना जरूरी है कब तक लड़ाई लड़ते रहेंगे तब तक उसका समाधान नहीं हो सकता कोई तीसरा बेक्ति दो के बीच में आ करके समाधान कराएगा कोई सुपर पावर ऐसा कुछ नहीं होगा ठीक तो यह मुद्दा हमेशा न्यूज में बना रहेगा कुछ एक रिवीजन कर लेते हैं रि यह पूरा है जार्डन यहां पर है सीरिया और इधर है लेवनान यहां पर इसके आसपास ठीक यह है मेडिटेरियन सी भूमत दिसागर इधर से स्वेज नहर गई है और यह इलाका है मिस्र का इजिप्ट यह है स्वेज कैनाल क्या करती है रेड सी को मेडिटेरियन सी यह भूमत दिसागर से जोड़ती है इधर इजिप्ट का ही पार्ट है इसको बोलते हैं सिनाई प्रायद्वीप यह स्वेज कैनाल बीच में पढ़ती है सिनाई प्रायद्वीप और मिस्र का जो पूरा लैंड है इस थल है उसके बीच में है स्वेज कैनाल यहां पर है एक पोर्षन जिसको आप हमेशा न्यूज में रहेगा यह गाजा पट्टी यही है यह वाला जो पार्ट है यह है येरुसेलम इसको इस्ट और वेस्ट दो पार्ट में डिवाइड किया गया है यहां पर एक जगह है उसको बोलते हैं येरुसेलम यह पूरा पार्ट है जिसको बोलते हैं वेस्ट बैंक वेस्ट बैंक का मतलब पश्चिमी किनारा यह किसका पश्चिमी किनारा है यहां से एक रीवर भह रही है जिसका नाम है जार्डन तो जार्डन रीवर का ये वेस्ट वाला पार्ट है रीवर इस वज़े से इसको वेस्ट बैंक बोलता है ये जो बीच का पार्ट है जार्डन रीवर और मेडिटेरियन सी के ये जो बीच का पार्ट है that is called इस्राइल ठिक ठिक जार्डन यहां से था तो इधर से ऐसे एक ये था क्या? अरब प्राइदुीप अरब प्राइदुीप में भी ये क्या था? इधर था यमन और ये क्या था? ओमान इधर इरान और पाकिस्तान है ये मैंने बताया था पर्सियन गल्फ फारस की खाड़ी एक ये वाला पार्ट बहुत सक्रा है परसियन गल्फ और इधर है अरब सी यहां पर है गल्फ आफ ओमान ओमान की खाड़ी और ओमान की खाड़ी और परसियन गल्फ को जो जोड़ रहा मतलब अरब सी और पर्सियन गल्फ को जोड़ रहा है यह इस काल इस्ट्रेट आफ पोर्मुझ पोर्मुझ जलसंधी यह इंपॉर्टन लगा लीजिएगा क्योंकि आपके मैप में पूछा जाता है ठीक अब किस लिए रिवाइज कर रहे थे वह देखिए यहां पर मैंने बताया था यह पूरा हरेड़ सी इधर यह इधर है अफ्रीका ठीक हारन आफ अफ्रीका इधर पड़ता है और यहां पर है गल्फ आफ अधन ठीक और यहां पर जो इस्टेट पड़ती है उसको बोलते हैं पाब अल मांदेब इस्टेट लास्ट लेक्चर में साइद यहां पर गल्टी से अकाबा स्टेट अफ अकाबा या गल्फ आफ अकाबा ऐसा कुछ बोल दिये थे अकाबा यहां पर पढ़ता है यहां पर इजरायल का लास्ट वाला पार्ट रेड़ सी से जोड़ता है यह है Gulf of Akkaba Akkaba की खाड़ी तो इसको correct कर लीजिएगा ठीक, Gulf of Akkaba वहाँ पर है Red Sea में और Red Sea और इधर Indian Ocean को जो जोड़ रहा है वो है Bab al-Mandev State और यहाँ पर है अधन की खाड़ी Gulf of Aden ठीक, बात समझ में आ गई अरब प्रायद्वीप और अफ्रीका के बीच में जो इस्टेट है, that is called Bab al-Mandev State, ठीक, तो यह जोड़ा ध्यान से इसको correct कर लीजिएगा और ध्यान भी रखिएगा, ठीक, यह चीज़ें पूछी जाती है आज हम लोग इसराइल के जन्म की कहानी पढ़ेंगे और जन्म की कहानी से लेकर के अब तक का सفर तै करेंगे इस वज़े से है, क्योंकि 7 अक्तूबर के दिन इन पर एक आतंगी संइखठन हमास ने क्या कर दिया था हमला कर दिया था ठीक और वो हमले के जवाब में सौ दिन से जादा हो गए और ये भी तक क्या है हम आज को पूरी तरीके से विनस्ट करने के लिए युद्ध लड़ रहे हैं ठीक देखिए हुआ क्या कि हेडिंग डाल लीजिए इस्टिन तंगर्स ठीक और यहां से इसके इतिहास से बात सुरू करते हैं ठीक है सबसे पहले शुरू करते हैं और द्योगी करांदी के पहले का सफर इस समय आटोमन समराज हुआ करता था या इसको बोलते हैं उस्मानिया सामराज इनका लीडर था अरकी इसको आप तुर्की यह बोलते हैं आज के समय ठीक इस समय देखिए स्वाभाविक सी बात है कि वहां पर पूरे रीजन में मुस्लिम पापुलेशन अरब के लोगों की पापुलेशन क्या है ज्यादा है तो सबसे पहले वहां पर यहूदी क्या थे अलपसंख्यक अलपसंख्यक माइनारिटी में और अरबी लोग यह क्या करते थे बहुसंख्यक और इनमें आपस में छुटपुट घटनाएं क्या होती थी होती रहती थी ठीक तो अब हम इसी बात है कि अगर अलपसंख्यक है तो यह उतने उसमें विरोध नहीं कर पाएंगे अरब लोगों का और यह अपना क्या करेंगे बचाओ करेंगे वहीं यह करते थे उसमें कोई बड़ी बात नहीं है हर कोई इनसान अगर आप संख्यक संख्या में है तो अब किसी बात है कि वह बहुत संख्यक से डायरेक्ट नहीं टकर आएगा ठीक सिकंड फेज आया फस्ट वर्डवार के समय फस्ट वर्डवार के समय दो घटनाएं हो गई दो घटनाएं यह हो गई आपको पता है कि तुलहवी सताबदी से ले करके आगे तक 18 और 19 सताबदी में ब्रिटेन और यूरोप का बोल भाला था यह लोग पूरे दुनिया में किया कि यह थे अपने अपने उपनिवेस बनाये थे वहां की जो कंटीज थी ब्रिटेन हुआ फ्रांस हुआ यह सब अब वो क्या किये कि यहां पर एक समझावता हुआ और उस समझावते का जो नाम था वो था फस्ट वर्ड मैं भूल रहा हुँ सेकंड वर्ड मुझे याद है पिकोट समझावता हुआ एक साई या करके कुछ नाम था ऐसा चलिए अभी याद आएगा तो मैं बता दूँगा यह समझावता था इसके तहट क्या हुआ कि जो तुरुवात में कौन था अउनली फिलिस्तीन यहाँ पर कौन था अभी जरायल का जन्म नहीं हुआ केवल और केवल कौन सा रास्टर है फिलिस्तीन पैलेस्टाइन जिसे आप बोलते हैं तो फिलिस्तीन और उसके छेत्र इस समझावते के तहट इस सुपर पावर ब्रिटेन और फ्रांस के क्या बन गए मैंडेट मैंडेट ठीक वैसे ही है उपनिवेस की तरह है ठीक पास समझ में आ गई इस समझावते के तहट ही क्या बन गए मैंडेट बन गए ठीक अब जब यह मैंडेट बन गए तो सबाविक सी बात है कि इनकी जमीन पर किसका कब जा हो गया इनकी जमीन पर किसका जो है वो रूल चलेगा वो ब्रिटेन और फ्रांस का चलेगा ठीक यहीं पर प्रफस्ट वाल्डवार के समय एक गटना और हो गई उस गटने का क्या नाम था उस गटने का नाम यह था पाल फोर घोसड़ा पत्र ठीक इस यह घोसड़ा पत्र और यह समझा होता यह दोनों फस्ट वाल्ड वार के समय की बात है और इस गोसड़ा पत्र में कहा गया ब्रिटेन के द्वारा क्यों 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 कि ब्रिटेन ही उस समय क्या था फिलिस्तίν ब्रिटेन के आधिपत्य छेतर थे अब ब्रिटेन ने क्या कहा कि यहुदियों के लिए देश की बात कहां पर यह यहूदियों को फिलिस्तीन में बसाने की बात बिटेन ने कही बसाने की बात इस बाल फोर घुचड़ा पत्र यह ध्यान रखिएगा इस घुचड़ा पत्र में बिटेन ने क्या किया यहूदियों को फिलिस्तीन में बसाने की बात कही और उनको अलग देश देने की बात कही ठीक आप देखिए सूपर पावर का इंट्रेस्ट आपको यह समझ में आएगा इनको बसाना ही था तो वहाँ प्रफसानिक क्या जरूरत थी अगर आपको किसी पर दया रही है तो आप दूसरे के घर में डाका डाल कर गया दूसरे के घर से कुछ चीजें नहीं देंगे देंगे तो किसके घर से देंगे अपने घर से अपनी जमीन से अपने खेट से अपने खेट से अपने खेट से अपने जेब से ठीक ऐसा नहीं कि दूसरे को कहेंगे कि आप इनको दे दो ठीक लेकिन देखिए उस समय की सूपर पावर यही थे तो इसने उन्हें उन्हें क्या किया पालफोर घुश्टापत्र के द्वारा फिलिस्तीन के जो पार्ट था मतलब फिलिस्तीन की जो जमीन थी उस पर यहूदियों को बसाने का इन्होंने नड़े लिया और उनको एक अल इस समझहोते का नाम है पूरा नाम साइक्स पिकोट समझहोता अभी ध्यान आया यह साइक्स पिकोट समझहोता थिक यह दोनों बालफोर घुश्रापत्र और साइक्स पिकोट समझहोता इन दोनों में मिलता जुलता यही बात थी कि बिटेन ने इजरायल को फिलिस्तीनी ध Second World War के समय Second World War के समय एक नई चीज जगी वो दुनिया के हर एक देशों में जगी और उसी का प्रणाम था कि उसके बाद धड़ा धड़ा लोगों ने क्या किया अपनी स्वतंतरता की घोषड़ा करनी शुरू कर दी एक विचारधारा थी जिसको बोलते हैं नेशनलिजम राष्टवाद साथ में साथ Second World War के समय क्या हुआ था कि हिटलर आपने एक नाम सुना होगा एडॉल्फ हिटलर जर्मनी के तानासा और उन्होंने क्या किया जर्मनी में नाजी और यहूदी मतलब यहूदियों का इतना नरसंगार कर दिया जिसके लिए वो याद किये जाते हैं नेगेटिव सेंस में यहूदियों पर नरसंगार यह घटना होई कहां जर्मनी पर अब जब यहूदियों पर नरसंगार हुआ जर्मनी में तो यहूदी एक सीमा तक ही लड़ सकते थे उसके बाद उन्होंने क्या कि रिया पलायन करना शुरू कर दिया वहां से भागना शुरू कर दिया अब जब कहीं से भागें हैं तो कहीं पर तो बसाये जाएंगे वो इस धर्ती पर जेरुसेलम को उन्होंने क्या किया अपना पवित्र अस्थान मानते हैं यहुदी धर्म का उद्भव वहीं से हुआ था तो उन्होंने जेरुसेलम पर इकठा होने की बात कही यामोनी या जामोनी आंदोलन भी बोलते हैं यह तीन घटनायों के कारण क्या ने लेमोग्राफी यह कहिए हिंदी में जन सांखी की यह क्या हो गई? चेंज हो गई कहां की? फिलिस्तीन की उसमें क्या आ गया? परिवर्तन आ गया और उस परिवर्तन का परडाम यह था कि यहां पर क्या हुआ? कि यहूदी बहु संख्यक हो गए और अरबी यह क्या हो गए? अलफ संख्यक हो गए सेकंड वर्ड वार के समय यह हुआ छिटपुट गटना इनके बीच में आपस में लड़ाई चलती रहती थी यह अरबी और यहूदियों में फिक लेकिन यह जो सेकंड वर्ड वार का समय है इसने पूरा क्या कर दिया? पूरे हिस्ट्री को पूरे थिहास को और पूरे भविश्य को चेंज कर दिया अब क्या हुआ? सेकंड वर्ड वार समाप्थ हुआ 1942-45 के आसपास और इसके बाद 1948 में United Nation ने फिलिस्तीन का विभाजन कर दिया फिलिस्तीन का विभाजन करके दो राष्ट बना दिये एक बन गया फिलिस्तीन और दूसरा बन गया इसरायल और इन्हों ने 1948 में अपनी स्वतंत्रता की घोशड़ा कर दी इंट्रिस्टिंग बात ये है कि इसके पहले ये किसके मैंडेट थे ब्रिटेन और फ्रांस के जो कि उस समय की सुपरबावर थी बीसवी सताब्दी की उसके बाद क्या हुआ कि की सुरी जब ये युनाइटेड नेशन का गठन हुआ उनीशो पैतालिस में और इसके बाद इनमें आपस में लड़ाई होती रही लेकिन अभी ये बहुस अंख्यक है तो सब अभी कसी बात है कि ब्रिटेन यहां से भागना चाहेगा सत्ता क्या करेगा सौपेगा किसी को तो वो क्या किये सयुक्त राष्ट सभा में गए सयुक्त राष्ट में और वहां पर क्या हुआ से उत्राष्ट ने यह डिसीजन दिया कि इसका एक ही सोलूशन है कि यहूदियों को उनकी धरती यह किसलिए वहां पर यहूदी क्या करकर रहे थे सिर्फ और सिर्फ जेरूसे रहे, है कि इन्होंने क्या कर दिया, वहां की डेमोग्राफी को चेंज कर दिया, इस डेमोग्राफी को चेंज करने के लिए तीन वजहें responsible थी, एक था राष्टवाद की भावना, दूसरे उन पर यूरोप पर अत्याचार हो रहा था, और तीसरा, ये जो यामूनी किया था लोगों से यहुदियों से ठीक अब संयोक्त राष्ट ने यहां पर क्या डिसीजन दिया कि यहां पर टू स्टेट थियोरी इसको बोला जाता है तो राज्यों क्या अस्तित्वा अलग अलग फिलिस्तीन और इजरायल इजरायल ने बिटेंस अपने स्वतंतरता की यह हुआ तो यह क्या कि यह धर्म के नाम पर लोगों को लामबंद करना शुरू किये और उसमें सबसे अजीब बात यह थी कि जो भी अरब राष्ट थे वहां पर देखिए अरब प्रायजीव है पूरा यह सब यमन, सौदी अरब, यूनाइटेड अरब अमिराट्स, मिस् अरब कंट्रीज हैं, यह सब अरबी कंट्रीज हैं, मुस्लिम कंट्रीज, ठिक, अरबी भासा वहां पर बोली जाती है, ठिक, अब क्या हुआ, इन अरब कंट्रीज को क्या हुआ, कि उन्होंने इस डिसीजन को मानने से इंकार कर दिया, अब इस डिसीजन को मानने से इंकार यूनाइटेड नेशन का निरड़े अस्वीकार उन्होंने मानने से इंकार कर दिया और जब मानने से इंकार कर दिया तो अरब देशों ने मिलकर इसरायल पर हमला कर दिया जब मिलकर हमला कर दिया अरब देशों का इंट्रेस्ट अपना कुछ नहीं था फिलिस्तीनियों के लिए वो लड़ रहे थे बस सीधी सी बात यह है अपने भाई बंदूओं के लिए ठीक उन्होंने मिलकर इसरायल पर आक्रमण कर दिया और जब इसरायल पर आक्रमण कर दिया तो यहां से दो चीजें निकल कर आई एक तो फिलिस्तीन के जो नागरिक थे वो अपनी ही जमीन पर विस्थापित हो गए अपनी ही जमीन से विस्थापित सरडार्थी के तौर पर आ गए और दूसरी बात अरब इसरायल अरब का मतलब अरब भी हो सकता है कंट्रीज भी हो सकते हैं और साथ में फिलिस्तीन भी यहां पर लिख लीजिए अरब और लिक फिलिस्तीन इस युद्ध का मंच तैयार हो गया मंच क्यों क्योंकि यह ऐसा है जो अभी तक चल रहा है एक प्लेग्राउंड जो है वो बैग्राउंड तैयार हो गया ठीक अब इसरायल पर हमला तो कर दिया यह दो चीजे हो गई अब इसकी वज़े से क्या हुआ इसका रिजल्ट क्या रहा इसका रिजल्ट यह रहा कि इजरायल जो है कुछ जीत गया और उसी का परणाम था कि उसने फिलिस्तीन को क्या कर दिया वहां के लोगों को और जो है फिलिस्तीन के भी कुछ छेत्रों पर उन्होंने क्या कर लिया कब जा कर लिया ये वो छेत्र थे जो सयूंत राष्ट के द्वारा बांटे गए थे कि ये एरिया फिलिस्तीन को और ये एरिया इजराहिल को ऐसा कुछ है ठीक और कैसे बाटा गया था वो देख लेते हैं आपने यहां पर देखा होगा यह है भूमत दिसागर यही इजराहिल का मैब ऐसे कु ठीक तो यहां का यह वाला इलाका गाजा पट्टी गाजा पट्टी इसी को बोलते हैं इसराहिल के पश्चिम में है यह भूमत दिसागर से लगा हुआ इलाका और यह जार्डन नदी का वेस्ट बैंक यह जार्डन नदी इधर से चली आ रही है यह है उसका इलाका वेस्ट वेस्ट बैंक तो संयुक्त रास्ट ने क्या किया ये वाला इलाका और ये वाला इलाका यहीं पर एक जगह है जिसको बोलते हैं येरुसेलम ये जेरुसेलम बोलते हैं ठीक तो वेस्ट बैंक और गाजा पट्टी इन दोनों पर अधिकार दिया किसको फिलिस्तीन को ठीक और इस पूरे भाग पर ये कौन है इजरायल है आपने भारत पाकिस्तान का युद्ध सुना होगा 1971 का उसमें पाकिस्तान के हारने की सबसे बड़ी वज़े ये थी आप देखिए ये बीच में है इंडिया का पार्ट इधर हैं पाकिस्तान यहां पर हैं बांगला देश ये भी पहले पाकिस्तान के पार्ट हुआ करते थे इतने से इतनी दूर पर जिसमें की हवाई छेतर किसी ऐसे देश का जिसके साथ आपके मित्रवत संबंध नहीं है तो यहां से यहां तक सैनिक पहुँचाने में वो टाइम आपको लगेगा ही लगेगा और दुनिया में ऐसा कोई देश नहीं है जो इतने बड़े सेपरेशन के बाद भी वो लांग टर्म तक टिक सके तो इसका आज नहीं तो कल यही सुलूशन था कि यह आपस में स्वतंत्र होते या कोई एक भारत के साथ मिलता यहीं एक सुलूशन ही था अब यहां पर भी देखिए ठीक वैसे सिचुएशन है यहां पर और यहां पर बीच में ही जरायल इनको यहां से इसका सासन करना है या इधर इनके होडी बैठ रहा है हेड आफ डिपार्टमेंट और वो यहां पर कैसे सासन करेंगे बीच में है इसरायल तो आज नहीं तो कल इनका अस्तित्व यही है कि या तो यह एक तरफ हो जाएं या तो इधर या इधर या क्या करें इसरायल के साथ मित्रवत संबंदर रखें इसका यही एक सोलूशन ही हो सकता है लेकिन यह चीज इस चीज को समझने को यह लोग इस चीज को समझने को तैयार नहीं है और संयुक्त राष्ट और महा सक्तियों का दिमाग देखिए कि यहां पर इस येरुसेलम के लिए ही लड़ाई ज्यादा हो रही है क्यों ज्यादा हो रह और इस्लाम इन तीनों धर्मों के लिए सबसे पवित्र अस्थान येरुसेलम है इसलाम के लिए तीसरा पवित्र अस्थान जिसको आप बोलते हैं अल-अक्सा मस्जिद ये हज के बाद मक्का मदीना के बाद तीसरी सबसे पवित्र जगह है इनके लिए और कहा जाता है कि पैगंबर मुहम्मद यहीं से क्या किये थे जन्नत के लिए गए थे ठीक बासमज में आ गई इस वजए से ये इनको पवित्रस्थान मानते हैं वो कहां येरुसेलम में हैं यहूदी क्यों मानते हैं क्योंकि यहां पर एक इसी मस्जिद की दीव है जिसको बोलते हैं पश्चिमी की नारा ये इनके लिए पवित्रस्थान है और इसाई क्यों को कर रहे हैं इसाई ये कर रहे हैं कि यहां पर एक चर्च है आली स्क्वाइर करके उसका नाम है इस इसाई इस वजए मानते हैं कि यहीं पर इनको इसा मसीव को सूली पर का आपस में इस अस्थान से जुड़ा हुआ है अब इसी के लिए ये लोग लड़ाई कर रहे हैं लड़ाई कर रहे हैं अब अगर किसी को अलग सा मस्जिद जाना होगा गाजा पट्टी से तो उसके पास एक ही रास्ता है या तो ऐसे घूम करके लेबनान सीरिया होते हुए जार्डन होते हुए या इधर से डारेक्ट जाए और इधर से डारेक्ट जाएगा तो इसराइल बीच में आएगा इसराइल के साथ उसके मित्रवत संबंद होने जरूरी है ठीक बात समझ में आगई अब क्या हो रहा है ये तो थी बात उस समय की जब विभाजन हुआ था ठीक 1948 में धीरे धीरे क्या हुआ इसराइल ने जब सावएक सी बात है जब बीच में लड़ाई हुई तो यहाँ पर यह क्या करिए कबजा करना सुरू कर दिये यहाँ पर अल आप लोगों को यहुदी लोगों को बसाएंगे या अपने लोगों को प्राविक सी बात है कि धीरे धीरे वो क्या करेंगे उस रीजन को भी कैप्चर कर लेंगे अपने अधिगरहन छेत्र में ले लेंगे ठीक तो यह तो बात थी 1948 की अब ज़राद देख लेते हैं संघर्स के चरड या युद्ध और इधर देख लेते हैं सांती का इतिहास मतलब सांती समझोते और यह सब कैसे कैसे संघर्स और सांती एक साथ चल रही है तो पहला हुआ उननीस सो अर्टालिस में युद्ध में सब सामिल ते जी दिया था मिस्र था मिस्र ज़यादा नेता बन रहा था मिस्र ज़यादा अगवाई कर रहा था सभी अरब कंटीज की इस सब का नाम पहले रखिएगा सेकेंड जो युद्ध हुआ अरब इसराइल के बीच में वो था 1956 का और ये वो काल है जिस समय स्वेज क्राइसिस हुई थी मिस्र ने स्वेज नहर का क्या कर लिया था राश्ची करण यहाँ पर क्या था यहाँ पर इसराइल ब्रिटेन और दूसरी बात फ्रांस यह सब एक गुट में थे बाकी जो अरब कंटीज थी वो दूसरे गुट में थे तो यहाँ पर ज्यादा कुछ विसेश हुआ नहीं छोटे मुटे मुद्दे छोटे मुटे जमीनों पर अजिगरहन यही सब चलता रहा तीसरा जो अरब इसराइल युद्ध हुआ वो हुआ उन्नीस सो सरसठ में यह थोड़ा इंपॉर्टेंट है इंपॉर्टेंट इस वज़े से है क्योंकि अगर आप पस्ची मेशिया का मैप देखेंगे तो यह है इसराइल का पार्ट यहां से लगता हुआ है सिनाई प्रायद्वीप यह सिनाई प्रायद्वीप आज के डेट में मिस्र के पास है तो उन्नीस सो सरसठ की युद्ध में इसराइल ने इस पर भी कबजा कर लिया और इसी प्रायद्वीब से लगती हुई जो पत्ती है वह क्या है गाज़ा पत्ती है कि लोगाज़ा पत्ती पर भी कब जब हो गया सीरिया उपर है सीरिया के पास एक अस्थान है जिसको में बोलते हैं गोल्डन हाइट्स लुटन हाइट्स यह उब जाओ इलाका है, और उचाई पर है, ठिक, स्टेट्जिक point of view से इस्राइल के लिए और सीरिया के लिए, ये दोनों के लिए important है, सीरिया अगर इस पर कबजा करेगा, तो इसराइल पर नजर रही थी पूरे ग्रुप में उसमें से मिस्र के सिनाई प्राइदीप पर सीरिया के गोलन हाइट्स पर और फिलिस्तीन के पूरवी येरुसेलम या वेस्ट बैंक के मैक्सिमम रीजन पर कबजा कर लिया जिसकी वज़े से कौन प्रभावित हुआ जार्डन जार्डन नदी के पस्चिमी किनारे का ये भाग है तो ये इन्होंने क्या कर लिया गाजापटी पर भी कबजा कर लिया इजरायल में फिर क्या हुआ इधर येरुसेलम पर भी कबजा कर लिया जबकि येरुसेलम और गाजापटी किसके अधिकार छेत्र में थे फिलिस्तीनियों के ठिक fourth point चौथा अरब इजराइल युद्ध हुआ 1973 में और इस युद्ध का नाम है योन किप्पुर युद्ध तोर्थ अरब इजराइल ठीक इस युद्ध में क्या हुआ बाकी जो तीन युद्ध लड़े गए थे वो फिलिस्तीन को अपना हग दिलाने के लिए अरब कंटीज ने लड़ा था अरब देसों ने लेकिन इस युद्ध का उद्ध से फिलिस्तीन को अपना हग दिलाना नहीं था इस युद्ध का उद्देश से अपनी जमीन पर इज्राइल का कबजा चुड़ाना था जो इज्राइल ने कबजा कर रखा था बात समझ में आ गई पहले जो तीन युद्ध थे वो फिलिस्तीनियों का हग दिलाने के लिए अरब कंटीज द्वारा लड़े गए थे लेकिन उसमें सफल नहीं हो पाए लेकिन जो इस युद्ध का उद्देश से था वो फिलिस्तीनियों को अपना दिकार या अपनी जमीन दिलाने की बात पर नहीं था इस युद्ध का उद्देश से था कि जो हमारी जमीन पर इज्राइल का कबजा है उसको क्या करें इज्राइल से छीन ले और यह सब संगठित हो करके उस इज्राइल के पीछे पड़े हुए लेकिन यहाँ पर कुछ घटनाएं ऐसी हुई कि इस युद्ध में आप इस युद्ध को इंपर्टन क्यों कह रहे हैं क्योंकि इसका उद्देश से फिलिस्तीनियों के लिए नहीं बलकि अपने खेत्र से खेत्र को इज्राइल से वापस प्राप्त करना था यह इसका उद्देश था और यहाँ पर इंट्रिस्टिंग बात यह है कि दो सूपर पावर दो महा सक्ति यह आमने सामने आ गए दो महा सक्ति कौन कौन सी इसराइल के साथ था अमेरिका और अरब कंटीज के साथ था रसिया यूएससर जिसे आप कह रहा हैं तो वियत संग रूस यहाँ पर दोनों आमने सामने आ गए और फिर उसके बाद संयुक्त राश्ट को बीच में आना पड़ा और फिर समझावता हुआ उस समझावते में क्या-क्या बिंदू थे वो देखते हैं मिस्र मिस्र का इंट्रेस्टिंग बात ये था कि ये अपने जमीन को सिनाई प्रायद्वीब को वापस नहीं ले पाए बलकि पूरी तरह से अमेरिका के साथ हा गए मैंने आपको बताता हूँ ना कि जाहाँ वो ब्यक्तिगत जीवन हो और जाहाँ वो देश्ट की बात चल रही हो अंतराश्टी संबंद हो सबसे पहला है अपना खित अपना इंट्रेस्ट बाकि सारी बातें बाद में यारी दोस्ती मितरता सब कुछ बाद में और ये देखिये लाइव एक्जामपल अरब कंटीज को सोचना चाहिए अगर कोई आपसे ज़्यादा ताकतवर है आप जान रहें कि उसको हरा नहीं सकते क्यों क्योंकि ये चौथी बार इन्होंने ट्राई किया था वो भी संगठन में फिर भी इसराईल को नहीं हरा पाए जब नहीं हरा पाए तो इन्होंने क्या सोचा कि जब हम इससे अपना छ जिनाई प्रायदी अधिग्रहित किया गया था मिस्र का वो क्या किया गया वापस दिया गया किसको मिस्र को इस पॉइंट से आप ये लिंक सोचिए कि जब ये चौथी बार भी नहीं लड़ पाए संगठन में तो फिर इन्होंने क्या किया इन्होंने दोस्ती कर ली और अरब कंटीज को इस बात से सोचना चाहिए ठिक और ये जो दोस्ती की इस दोस्ती का ही नाम है कैम्प डेविड समझावता 1978 इसके लिए इजराइल के प्रधान मंतरी को और मिस्तर के राष्टपती को दोनों लोगों ने जब ये समझावता किया तो उस समझावते में उस समझावते के बाद उनको सांती का नोबल पुरसकार दिया गया आप सोचिए कि उस छेत्र में कम से कम इन्हों ने तो युद्ध का विराम सोचा युद्ध का विराम किया इतने युद्ध लड़ने के बाद तो इस वज़े से कैम्प डेविड समझोता याद रखेगा 1978 और जब मैंने आपको बताया था जब हम लास्ट लेक्चर पढ़ रहे थे अब बराहम समझोता तो मैंने आपको बताया था कि कैसे कैसे इन्होंने रिलेशन बनाए अरब कंट्रीज ने इसराइल के साथ इस तरीके से इसराइल के साथ इनके रिलेशन आगे बढ़े तो उसमें पहली सुरुवाद किसने की? मिस्र ने 1978 ये सुरुवाद करने वाले पहले इस वज़े से थे क्योंकि लड़ाई करने वाले भी अरब देशों की अगवा यही थे मिस्र ठीक और इसराइल के पडोसी भी थे ठीक पडोसी आपकी इस्तिती बेहतर तरीके से समझता है इस वज़े से इन्होंने सोचा कि अब कब जा कर लेंगे अभी अभी नोजात सिसू है यह लेकिन इसराइल जो है वो कुछ ऐसा हो कीज़ी कि होन हर बिरवान के होद सीक नेपात वो वाली जो मुहावरा या उकती है यह उन्होंने सार्थक किया इसराइल एट क्युछ की बूत के जो पैर होते हैं वो पालने मेंग दिख जाते हैं ठीक वही वाल का हाल इजराइल ने किया तो इन्होंने क्या सोचा जब लड़ाई करके नहीं कर सकते अपने च्छत को नहीं ले सकते दोस्ती करके लेने और यूएसे ने मज़ता करके क्या कर दिया इजराइल से सांधी समझवता करा करके सिनाई प्राइदीब उनको दे दिया किसको मिस्र इ कि इस्राइल को मानेता मिल गई। यूँकि अरप कंटी ने सुरुवात से उसको मानेता नहीं दी थी। ठीकु नहीं न कहा था कि हम यससे समझताइन ने किया निरड़े उसको मद्ष्विकार करते हैं। एक तो मानेता मिल गई और दूसरा खेत्र में स्थिरता आ गई, सांती आ गई, ठीक, इस युद्ध से सीरिया को क्या मिला, सीरिया को कुछ नहीं मिला, बलकि गोलन हाइट्स पर के अधिक खेत्र पर, पहले जितना खेत्र इजरायल ने कम जाया था, उससे ज़्यादा छेत्र फर इजरायल ने कबजा कर लिया, इजरायल ने क्या कर लिया, कबजा कर लिया, ठीक, बास समझ में आ गई, तीसरा, गाजा पट्टी और पूरवी येरुसेलम, इस पर भी क्या हुआ? इजरायल का कबजा, इजरायल का क्या हो गया? कबजा हो गया, इजरायल को क्या मिला? इजरायल युद्ध में जीत तो गया, लेकिन इसकी छवी को नुकसान, थोटा देश है, लोग भी कम है, तो ऐसी स्थिती बन गई, कि ये बाच्चीत वाली पट्री पर आ गया है, क्योंकि युद्ध जो है, किसी भी समस्या का समाधान नहीं है, और पहली बात ये कंटीनियू नहीं हो सकता, लगातार नहीं हो सकता, कभी न कभी बाच्चीत करनी पड़ेगी, बाच्चीत की टेबल पर आ गये, इजरायल, इजरायल के साथ अमेरिका भी था, तो ये USA को क्या मिला, अबर अरब देशों ने देखा, कि इजरायल पर हाथ किसका था, अंकल साइम का था, USA का था, और USA पर जब उन्होंने देखा, तो USA पर क्या हुआ, तेल के प्रतिबंद, मैंने बताया कि अरब कंट्रीज, औपक का हिस्सा है, ओपक वहीं से सुरुवात ही हुई थी, ठीक, तो सभाविक सी बात है कि इन्होंने क्या कर दिया, इस पर तेल का प्रतिबंद लगा दिया, अब देखे अंतरराश्त्री कैसे दो देशों की policies, कैसे दो देशों की नीतियां अंतरराश्त्री राजनीती को प्रभावित करती है invention is necessity is mother of invention आवस्चक्ता क्या है आविस्कार की जन्नी है ये दुनिया ने पहली बार face किया था और ऐसा bold decision दुनिया के सामने पहली बार अरब देशों ने रखा था कि अग जो हमारा support नहीं करेगा उसको हम तेल नहीं देंगे और पूरी राजनीदी पूरा विश्व किस पर चल रहा है आज कल पेट्रोल पर डीजल पर वो हमारे क्या है पूर्जा के संसाधन है सारी economy को अगर क्रेश करना हो तो पेट्रोल डीजल आप रोख दीजिए अपने आप economy क्रेश कर जाएगी क्यों क्यों क्योंकि technology का development एक long term अतासिज है एक दिन में चीजे नहीं बनती ठीक research and development में का लगता है टाइम लगता है उसको कास्ट effective करने में टाइम लगता है ठीक अब देखिए जब 1973 के युद्ध में यह सब हुआ ओपक कंटीज ने प्रदिबंध लगा दिया तो यहीं से एक जब लोगों को समझ में आया कि energy crisis हो जाएगी तो एक संस्था का जन्म होता है जिसको नाम देते हैं आई एए इंटरनेशनल अगा इनर्जी एजन्सी इसकी अस्थापना क्या हुई 1973 में और किसके कारण हुई जब उपक कंटीज ने तेल पर क्या लगा दिया था उत्पादन कम कर दिया था और बहुत ज्यादा तेल के प्राइस क्या हो इनेबल एनर्जी के लिए इसकी अस्थापना की गई थी 1973 में तो यह पॉइंट यहीं पर नोट कर लिएगा और इससे आपको यह भी पता चलेगा कि कैसे दो देशों की राजनी थी पूरे विश्व को ग्लोबलाईजेशन इसी वजए से कहा जा रहा है कि एक घटना पूर किधर की तरफ कूट नी थी टिपलो मैसी की तरफ विश्व ब्यवस्था का क्या हुआ रूपांतरण वा सौंज में आ गई कि युद्ध जो है पर्मानेंट सेलूशन नहीं है अब कूट नीती का सहारा लेना पड़ेगा ठिक आपने ये भी देखा एक 1960 की युद्ध में एक चीज़ाओ लिख लीजिएगा कि एक तो वर्ड का मानचित्र मैं कब बदला जब इसराइल को मानेता मिली फिलिस्तीन दो देशों में भाजित हुआ और साथ में क्या हुआ कि यहां पर पश्चिमेसिया का मानचित्र बदल गया क्यों कह रहा है मानचित्र बदल गया इसराइल का जगए जगए पर कब जा ठिक यह चार तो युद्ध हुए उसी में क्या हुआ कैम्प डेविड समझाओता से मिस्र ने क्या कर लिया आपस में समझाओता कर लिया अब देखते हैं हमास का उदय कहां से हो रहा है सबसे पहले एक संग्ठन बना फतह इसके नेता जो थे उनका नाम था यासिर अराफात इन्हों ने क्या किया ससस्त्र विद्रो के माध्यम से सस्त्र का उपयोग करके हथियार का उपयोग करके क्या किया फिलिस्तीनियों के लिए लड़ाई लड़ना शुरू किया शुरुआत से ही 1948 से ठीक 1967 में जब सेकेंड अरब इसराइल युद्ध हुआ तो यहां पर एक संग्ठन आया जिसको नाम देते हैं पियलोग फिलिस्तीन लिबरल आर्गनाईजेशन ठीक पियलोग बाद में क्या हुआ यह कहां हो रहा है अरब लीग में इस संग्ठन का गटन और अरब लीग कहां हो रही है खारतून में खारतून आप देखेंगे तो मिस्र का एक सहर है ठीक और यहां पर अरब देशों ने फ्री नोज का प्रस्ताव रखा फ्री नोज का मतलब नो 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 तीन बार यह नो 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 क्या थे वो देख लेते हैं पहला इस्राइल के साथ कोई भी इस्राइल को माननता नहीं जब माननता नहीं तो कोई भी बात्चीत नहीं होगी वारता नहीं होगी और जब बात्चीत नहीं होगी तो कोई भी समझा होता नहीं होगी यह अरब लीग के द्वारा प्रस्ताव आया 1960 में जब यह क्या किये इस्राइल ने पस्ची मेसिया का पूरा मानचित्र बदल दिया था कब्जागर के छेत्रों पर तब यह प्रस्ताव आया इसी समय फिलिस्तिनियों के आजादी की लड़ाई के लिए एक संगठन मना पियलो बाद में फतह नामक संस्था संगठन इसी में मिल गया पियलो में तो यह आसिर अराफात इसके भी नेता हो गए पियलो के ठीक 1987 के आसपास पियलो के पतह संगठन वाले ग्रूप ने जब यह जान गए कि हम चार युद्ध लड़ चुके हैं अरब कंटीज के साथ फिर भी जरायल को नहीं हरा पाए तो इन्होंने दो काम किया कौन से ग्रूप ने फतह वाले ने जो पियलो में मिल गया था इसने क्या किया एक तो इसरायल को माननिता दे दी मतलब इसरायल का एक्जिस्टन्स स्विकार कर लिया ठीक और दूसरा खेत्र में सांती के लिए विद्रो और हथियारों या हिंसा का रास्ता छोड़ दिया कहा कि अब लड़ाई जो है ये इसका हल नहीं है इसका हल यही है कि दोनों देश एक दूसरे को माननिता दे करके सांती से रहें अब जहान से देखिए पहले बंदूख उठाए उसके बाद गांधी जी बन गए तो जो दूसरा गुड़ था पियल्लो का उसने क्या कि आपने आपको ठगा सा महसूस किया कि हम तो बेकारमेन के लिए लड़ रहे थे और यहीं से सुरुवात होती है हमास की 1990 के आसपास तो पियल्लो का दूसरा जो गुरूप था वही क्या बन गया हमास ठीक तो हमास क्या है अमेरिका इजराइल इसके सब के लिए आतंगी संगठन है और इस आतंगी संगठन के जो मतलब सपोर्ट करने वाले देश है वो है लेबनान का एक गुरूप है हिजबुल्ला यह ठीक वैसे ही है जैसे हमास है यमन का एक गुरूप है जो है हूती यह गुरूप मैच करने के लिए पेपर में आएगा तो जरा चीजें ध्यान रखिएगा ठीक कहानी की तरह ही खाली मत सुनिएगा चीजें थोड़ा ध्यान में रखिएगा ठीक तो यह सब क्या है इनहीं के लिए सपोर्ट कर रहा है हमास के लिए अब देखिए शुरुआत हुई थी कहां से फिलिस्तीन की आजादी से चार युद्ध हुए पियलो और साथ में अरब कंट्रीज पियलो से तो छुट मुट लड़ाई चलती रहती थी अब अरब कंट्रीज भी साथ में चार युद्ध लड़ चुके कुछ नहीं हुआ तो बाद में क्या हुआ टू इस्टेट सुलूसन ठीक अब जरा समझहोते के बारे में देख लेते हैं कि कैसे कैसे पश्चिमी एसिया की राजनी थी इस्राइल के इर्द गिर्द घूमी तो सबसे पहला समझहोता हुआ जो था कैंप डेविट समझहोता किसके किसके बीच में 1978 में इस्राइल और मेसर मैंने बताया कि इन दोनों के राष्टपती को क्या मिला नोबल का सांति पुरसकारिस के लिए ठिक दूसरा ओसलो समझहोता ओसलो समझहोता हुआ उसलो समझहोता हुआ 1993 में ठिक ओसलो क्या है नार्वे की राजधानी ठिक नार्वे जो नार्डिक कंट्रीज है उपर देखिएगा यूरोप में वहाँ पर नार्वे मिलेगा आपको नार्वे स्वीडन और डेन्मार्क ठिक पोलेंड ये सब उधर ही है ठिक है अब क्या हुआ कि ओसलो समझाओता जब हुआ नार्वे में तो ये किसके किसके बीच में हुआ इजराइल और पियल्लो के बीच में दोनों ने एक दूसरे को मानेता दे दी और सांती की बात की तो इस्टेट सलूसन माना एक दूसरे पियल्लो ने एक काम और किया फिलिस्तीन के जो अधिकार छेत्र वाले छेत्र हैं गाजापट्टी और येरुसेलम उसमें क्या किया पैलिस्टेनियन अथारिटी के नाम से फिलिस्तीनी प्राधिकरड के नाम से एक संगठन को क्या किया परमीसंदी और कहा कि फिलिस्तीन पर प्रसासन यही करेंगे और इनका चुनाओ फिलिस्तीनी लोग करते थे उनके नेताओं का इनही के नेता है इस समय आप लोग नाम सुने होंगे महमूद अब्बास यह कौन है इसी पलिस्तीनियन अथारिटी के क्या है नेता है जो क्या करना है फिलिस्तीन के प्रधान मंत्री के तौर पर काम करना है जिनका प्रसासन छेतर गाजा पट्टी और वेस्ट बैंक का इलाका है ठीक तो यह हुआ उसलो समझाओता हूँ अर्ड जार्डन के साथ समझाओता जार्डन के साथ समझाओता हूँ उनीस सो चौरहनवे यह जब हम लास्ट लेक्चर पढ़ रहे थे लास्ट लेक्चर में हमने बता रखा है आपको फिक पोर्थ सौदी अरब के साथ पाचवाँ अबराहम समझाओता हूँ यह सौदी अरब के साथ हुआ दो हजार पांच में और अबराहम समझाओता हुआ दो हजार बीस में ठिक अब पियलो का जो दूसरा संग्थन था हमास उसने देखा कि यह सारे समझाओते के थूँ अरब देश क्या कर रहे हैं बारी बारी से इसराइल को मानिता दे रहे हैं अब जब मानिता दे रहे हैं तो उन्होंने यह सोचा कि अब तो हमारा लड़ाई ही खतम हो जाएगा इसके लिए इन्होंने क्या किया सौधी अरब वाले समझाओते में क्या था कि 2005 से इसराइल ने इस इंगेजमेंट पॉलिसी के तहट क्या किया गाजा से चले गए गाजा पट्टी पर अधिकार छोड़ दिया गाजा पट्टी पर अधिकार छोड़ दिया तो उस समय से हमास ने क्या कर लिया उसको पूरा टेक ओवर कर लिया और आप बार बार न्यूज में देख रहे होंगे कि जो भी विश्व से मदद उनको मिलती थी फिलिस्तीनियों को सयुक राश्चंग की तरफ से बाकी देशों की तरफ से अरब कंटीज की तरफ से उस पैसे का इस्तेमाल उन्होंने लोगों की भलाई के लिए न करके इसके लिए किया सुरंगे बनाने में इजरायल को हराने में आज आप न्यूज पर देख रहे होंगे कि रोज कोई ना कोई सुरंग वहाँ पर मिल रही है ठीक है सुरंगों का इतना बड़ा नेटवर्क औ और जबकि बगल में कौन है भूम अद्धिसागर ठीक तो यह सब चीजें यही होता है कि अगर एक लोगतंत्र में रह रहे हैं या ताना साही या हिंसा वाले छेत्र में है हिंसा किसी भी चीज का सुलूशन नहीं है ठीक अब इन्होंने देखा कि सारे लोग क्या कर रहे हैं धीरे धीरे इजराइल को मानिता दे रहे हैं और फिर फिलिस्तीन का मुद्दा ही गायब हो जाएगा अब क्या हुआ कि इसी परिप्रेच में हमास ने इजराइल पर हमला कर दिया हमास ने जब इजराइल पर हमला किया वो चौथा जो अरब इजराइल युद्ध था 1973 उसकी पचासवी वर्सगाठ पर किया है पचासवी वर्सगाठ मतलब 1973 में अगर आप पचास जोड़ेंगे तो 2023 आएगा ठीक तो 7 अक्तूबर 2023 के दिन यह हमला हुआ ठीक हमले में इजराइल की कुछ खामिया नजर आई खामिया यह नजर आई कि इन्हों ने एक आरन डोम नाम का एक सिस्टम बनाया था यह ठीक वैसे ही है जैसे हम लोग S-400 टेकनोलोजी ले रहे हैं रसिया से यह क्या करता है ऐसा वायु छेत्र सत्तर किलोमीटर तक की रेंज में जो भी मिसाइल इसके छेत्र में आएगी उसको यह क्या कर देगा हवा में ही नश्ट कर देगा इजराइल की धरती पर वो गिर नहीं पाएगी और जब हमास के लड़ाके इसकी धरती पर आकरके अक्रमण करते हैं और करीब आदे गंटे बीस मिनट में उन्होंने पांच हजार राकेट इन पर हमला कर दिया बीस मिनट में पांच हजार राकेट हमास ने हमला कर दिया किस पर इजरायल पर और यह system कुछ नहीं कर पाया track ही नहीं कर पाया समझे जब कि इसका काम ही यही था क्या कि track करना और उसको हवा में ही क्या कर देना नस्ट कर देना ओ धरती पर ना गिरे तो इजरायल की एक खामी यह नजर आई दूसरा जो उनका इंटेलिजन्स है मोसाद वो वर्ड में नंबर वन पर है और उनकी भी खामी नजर आई कि उनको कोई इन्पुट नहीं मिला या इतना हमला इतनी तेजी से और इतनी बड़ी मात्रा में कैसे हो गया सव डेड़ सो लोग मारे गए इसराइल के यह था इसराइल ने जो हमास के विरुद्ध आउपरेशन किया इनाउंस किया उसका नाम है आउपरेशन स्वार्ड यहाँ पर भारत के भी नागरिक होंगे भारत के नागरिकों को निकालने के लिए जो इंडियन गवर्रमेंट ने आउपरेशन शुरू किया उसको बोलते हैं आउपरेशन आजये ठीक यह आपरेशन याद रखिएगा बार-बार पूछा जाएगा आपसे ठीक कि आउपरेशन आजये कब और किसके लिए सुरू किया गया ठीक झालना इजये के लिए हुआ जावा कि भinh उन्साम झालना breaking जापने कि अओढ esté है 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 साथ अक्तूबर का दिन यहुदियों का सबसे मुख्य दिन होता है दिखतर छुट्टियां रहती है सब्त कादिनी से बोलते हैं थीक है तो उस दिन हमला किया गया ताकि वो लोग उस समय रिलेक्स थे और इसका नाम था अल-अक्सा फ्लड अल-अक्सा तूफान के नाम से हमास ने क्या किया था हमला किया था ठिक कुछ चीजें जान लेते हैं कि इस युद्ध का या पश्ची मेशिया में जो भी चीजें होंगी उसका बाकी विस्व या भारत पर भारत भी क्या है विस्व के देशों में ही है क्या प्रभाव पड़ेगा ठीक तो एक तो सबसे बड़ी बात ये है कि मानौता का मानौता की हानि ठीक तरडार्थी बढ़ जाएंगे संयोक्त राष्ट पर जिम्मेदारी बढ़ रही है वो क्या कर रहा है हमला को रोक नहीं बारहा है ठीक दूसरी बात डहे जो रूत है आपने इस पर सुना होगा यमन के जो हूती विद्रोही है वो अमेरिका की बैपारिक जहाजों पर क्या कर रहा है उसका कोई सलूसन नहीं है तो ब्यापार की हानी हो रही है, अर्थ बिवस्था, वो भी एकोनॉमी का हो रही है, डाउन होगी, फिर, पस्ची मेशिया की छेतर क्या है, तेल उत्पातक देश है, तो तेल की कीमतें क्या होगी, बढ़ेंगी, और तेल की कीमते बढ़ेंगी तो एक साइकल के रूप में ये सभी चीजों की महंगाई क्या कर देंगी बढ़ा देंगी ठीक एक इम्पॉर्टन्ट चीज है इम्पॉर्टन्ट चीज इस वज़े से है क्योंकि अगर आप इसराइल का मैप देखेंगे तो ऐसा कुछ है सहर है इनका नाम आप याद रखिएगा आइस केलम आइस डोब तेल अवीव तेल अवीव क्या है इसराइल की राजधानी है और एक सहर है यहाँ पर अंदर हाइफा इसमें से आइस डोब या आइस डोड सायद कहते हैं इसको दी ओडी इस पर स्टार लगा लीजिए इंपॉर्टन लगा लीजिएगा क्योंकि यह जो है क्या है इसको पोटास पोल्ट के नाम से भी जानते हैं यहां से पूरे वर्ड का 3% पोटास बाहर भेजा जाता है निर्यात किया जाता है तो पेट्रोल के साथ साथ अगर पोटास की कमी हुई होगी तो यह क्रिस छेत्र के लिए क्या है उर्वरक है तो हमारी क्रिस क्या होगी डाउन होगी उत्पादन क्या होगा डाउन होगा तो खाद्य सुरच्छा हंकट पर पड़ जाएगी तो यह पूरी साइकल तो जो हमारा जीरो हंगर का उद्देश से है SDG 17 जो SDG है उनका उद्देश से अभी पूरा हो पाएगा नहीं बूरा हो पाएगा तो यह सारी चीजे कुछ आपको लास लेक्चर में बता दिये हैं भारत का जरा रुख देख लेते हैं कुछ इंपार्टन पॉइंट है पहली चीज भारत के रुख में आप यह ध्यान रखिएगा जब 1948 में इसराइल इसराइल ने अपने स्वतंतता की घोषड़ा की यह कहिए सहयूद रास्टसंग ने इसराइल को मानिता दी उस समय भारत ने इसका विरोध किया भारत ने विरोध यह किया कि फिलिस्तीनियों को हटा करके अपने ही देश में आप दूसरे लोगों को बसा रहे हैं लेकिन साथ में यह भी चेंज आ गया 1950 में इसराइल को भारत ने मानिता दे दी क्या दे दी मानिता दी लेकिन हमारा मानवी रूप में जो सपोर्ट था वो किसके साथ था फिलिस्तीनियों के साथ हम ये चाह रहे हैं थे कि अरब कंटीज का हमारा सपोर्ट अगर फिलिस्तिनियों साथ है तो अरब कंटीज कस्मीर मुद्दे पर पाकिस्तान का सपोर्ट ना करके हमारा सपोर्ट करेंगे लेकिन चुंकि वो धर्म के नाम पर लामबंद थे इस वज़े से उन्होंने हमेशा कश्मीर मुद्दे पर पाकिस्तान का सपोर्ट किया यही देखते देखते भारत ने 1992 में अपनी पॉलिसी चेंज की और कहा इस्राइल के साथ कूट नीतिक संबंध बना लिये उट नीतिक संबंध मतलब MBC एक दूसरे के देश में शुरू हो गई 1992 में देखिए यहां से यहां तक का ट्रांजीशन पीरियड 12 साल कितना ज़्यादा है यही दिखाता है कि गौवर्मेंट का वीजन क्या है हम खाली लुक इस्ट पॉलिसी या लुक वेस्ट पॉलिसी की बात करेंगे या उसमें कुछ काम भी करेंगे तो उसके बाद एक्ट इस्ट पॉलिसी आई और फिर एक्ट वेस्ट पॉलिसी भी इसी पस्चिमेशिया पर केंद्रित है, ठीक, 1992 में क्या किया, इसराइल के साथ कूट नीतिक संबंद हो गया, फिल इस तीन के साथ हमारे संबंद पहले भी थे, यहाँ पर एक policy याद रखिएगा, डी हाइफनेशन नीति, यह यह कहती है, इस नीति का इस्तेमाल भारत के इजराइल और फिलिस्तीन के साथ संबंदों के लिए किया जाता है, यह नीतिय कहती है, कि इजराइल के साथ और फिलिस्तीन के साथ संबंद हमेशा अलग-अलग हैं हमारे, और अपने अपने उनके दोनों के इंटरिस्ट हैं, कभी भी हम एक संबंद को वरीता देने के लिए दूसरे संबंद को क्या करेंगे, नजर अंदाज नहीं करेंगे, और यही कारण है, इसके बाद देखिए भारत आतंकवाद से पीडित था, हमास क्या है एक आतंकी संगठान है, भारत ने इजराइल का खुल कर सपोर्ट किया, कि आप आतंकवाद के लिए हमारी भी जीरो टॉलरेंस पालिसी आपको जो भी मदद चाहिए हम करेंगे, लेकि साथ में भारत ने फिलिस्तीन को भी क्या की, मदद पहुचाई, मानवता के नाम पर, कि हम यह जो आप गाजा में आम नागरिकों को मार रहें, यह गलत है, साथ में यह भी कहा, तो इसी को क्या बोलते है, डी हाइफनेशन पॉलिसी, ठीक है, पश्ची मेसिया में एक चीज कराना भूल गए थे, सौदी अरब, यूएई, यह दोनों केंदर पे रख करके हमने मद्धेसी, उसारी, पश्ची मेसिया पढ़ा था, और इन दोनों के मद्धे केंदर में हमने यह बताया था, कि भारत के लिए यह ब्यापार के रूप में, पेट्रोलियम उत्पादों के रूप में कैसे क्या है, महत्तोपूर्ण है, ठीक, बस समझ में आ गई, अब क्या है, एक चीज वहाँ पर बताना मैं भूल गया था, इसकी राजधानी आबू धाबी, यहाँ पर क्या है, आई आई टी डेली का, एक कैंपस बनने जा रहा है, विदेशी धर्ती पर, यह थोड़ा important है, इससे क्या होगा, इछात्रों का आदान प्रदान, आपस में संस्कृतियों का आदान प्रदान, प्रोफेसर्स का आदान प्रदान, यह सब होगा, तो हमारे संबंद क्या होंगे उर्जा छेत्र के लावा भी छेत्रों से क्या होंगे जुड़ेंगे आपस में तांस्रुतिक जुड़ाओ तो है ही ये भी एक नोट के ये ये किसी विदेशी धर्ती पर आयाइटी का बनने वाला दूसरा कैमपस है पहला कैमपस कौन था पहला कैमपस बन रहा था तंजानिया में ये भी अफरीका में है ठीक ये जो युद्ध का परणाम भारत के साथ हुआ बाकी देशों ने भी क्या कर लिया जैसे अब हमास ने युद्ध कर लिया और हमास मुस्लिम होने के नाते मुस्लिमों को लाम बंद कर रहा है अरब कंटीज क कोई नहीं कर रहा चाहे वो मुसलिमों का कोई कितना भी बड़ा नेता अपने को कहे लो क्यों क्यों रखिये गाघर इस समय अरब देश उनको बचाते हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि वो क्या कर रहा है आतंकबाद को सपोर्ट कर रहं ओर आज नहीं तो कल वो भी क्या होंガ उससे पीडित होंगे इसलिए ध्यान रखिएगा कि हिंसा का कोई भी मतलब किसी भी बात किसी भी मैटर का हल हिंसा नहीं होगा कहीं न कहीं आपको जा करके रुखना पड़ेगा धीरे धीरे वारता आगे बढ़ रही थी two state solution ही इसका last solution है वो भी जो है कई बार आपके exam में प प्लिस्तीन के मुद्दे पर इस बात का जिक्र आता है बार आगे और बाकी राष्टों पर क्या effect पड़ा कि इस हमले से जो अरब देश इसराइल को बार बार मानिता दे करके कूटनितिक संबंद बढ़ा रहे थे अब रहा हम समझते के साथ चाहे बहरीन यूएई ने बढ कर दिया जार्डन ने अपना राजदूद बुला लिया वापस ठीक मतलब अमबेसी क्लोज कर दी तो ये सब चीजे मतलब वारता क्या हो गई पट्री से उतर अगई और ये वही चाहते थे ये सीजी सी बात ये है कि ये चाहते हैं कि फिलिस्तीन को दरकिनार करके आप इज चीजें हैं और आज के लिए इतना ही आसा करते हैं कि आपको चीजें समझ में आई होंगी और नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग अगले टॉपिक की और बढ़ेंगे किसी अगले मुद्दे को उठाएंगे जो भी हाइलाइट चल रहा है और मोस्ट प्रोबैबली हम लोग प एक human being के नाते ऐसा नहीं कि सारी चीजें सबकुछ एक कोशिस रहेगी कि गलतियां कम से कम हो लेकिन फिर भी आप पढ़ते रहिए बुक्स जरूर पढ़िएगा कुछ करेक्शन हो तो वह भी हमें बताते रहिएगा द्रवाइच हम तो करते ही है और पस यही कहना था मेहनत कीजिए पढ़िए और खुब रिवीजन कीजिए धन्यवाद